अस्सलाम वालेकुम। मेरी कहानी सुनने वाले मेरे लिसनर्स एंड रीडर्स, आप सब कैसे हैं? मैं अल्लाह ताला के यहाँ पर उम्मीद हूँ कि आप लोग अपनी फैमिलीज़ के साथ दुनिया के जिस कोने में जहाँ कहीं भी आबाद होंगे, आप लोग खुश होंगे, शाद होंगे, आबाद होंगे। अल्लाह ताला आपको हर आफत, हर मुसीबत से महफूज रखे। इस वक्त आप सब नॉवल क्रिएशन के प्लेटफॉर्म पर सुन रहे हैं Namal Namra Ahmad का लिखा एक खूबसूरत नॉवल। आइए शुरू करते हैं। वो मेरा भाई था मैडम प्रोसिक्यूटर, मैं अपने भाई को कत्ल क्यों करूँगा? क्या बस यही डिफेंस दिफा है आपका? वो स्पाट लहजे में बोली जैसे मायूस हुई हो। फारिस खामोश रहा। उसे अब एहसास हुआ था कि जुमर उसकी तरफ है, खिलाफ नहीं। वो धीमा पड़ा। नहीं, मेरे पास एलीबाई है। मैं उस वक्त अपनी भांजी को उसके दोस्त की तरफ लेकर गया था, एक होटल में। यकीनन होटल के सीसीटीवी कैमरा में मेरे आने और जाने वगैरह का वक्त रिकॉर्ड होगा और मैं इस लड़की को गवाह के तौर पर भी पेश कर सकता हूँ। अब ये है बेहतर डिफेंस। जुमर ने सर हिलाते हुए नोटिस लिए, फिर उसे देखा। आपको मुझे अपनी एलीबाई से मिलवाना होगा। मैं यकीन दहानी के बाद ही केस प्लीड करूँगी। ओके, कल तक उधर उसे इधर ले आऊँगा या आपको उधर ले जाऊँगा। डन? श्योर। जुमर ने चंद और नोटिस लिए, फिर सर उठाकर सोचती नज़रों से उसे देखा। पुलिस ने आपको गिरफ्तार नहीं किया, गाड़ी से ये सब मिलने के बावजूद भी। इन चीज़ों की तस्वीर की तरफ इशारा किया, क्योंकि मेरा ख्याल है ये वार्निंग थी कि मैं उसे खुदकुशी समझ कर बंद कर दूँ, वरना वो इसे मेरे ऊपर डाल देंगे। हाँ, अब हम किसी सिमत बढ़ रहे हैं। तभी हाशिम खंकारा। I am sure Faris बेगुनाह है। साथ ही फारिस के तासुरात देखे। वो ज़रा नरम हुए, सर के असबात से हाशिम की बात की तायीद की और उठ गया। हर चीज़ के लिए शुक्रिया मैडम प्रोसिक्यूटर। और फारिस बाहर निकल गया। सादी कदरे बेचैन, कदरे उलझा हुआ था। जुमर से बात करने के लिए लब खोले, मगर फिर रौब था या क्या, वो बगैर कुछ कहे बाहर चला गया। हाशिम सबसे आखिर में उठा, मुस्कुरा कर जुमर को देखा। आपका क्या ख्याल है, क्या फारिस बेगुनाह है? वो सामने फैले सफ़े समेटते हुए ज़रा शाने उचका कर बोली, मेरी राय मैटर नहीं करती। कम ऑन, हम तो अब दोस्त हैं। नहीं, हम बिल्कुल भी दोस्त नहीं हैं। जुमर ने संजीदगी से चेहरा उठाकर उसे देखा। बहरहाल मेरा ख्याल है कि वो बेगुनाह है। हाशिम के गले में फंदा सा लगा। बहरहाल वो मुस्कुराता रहा। और किस बात से आपको ये लगा? कत्ल केस में तीन चीज़ें होती हैं, कातिल, मकतूल और वजह कत्ल। इस तकोन में कातिल की जगह फारिस फिट नहीं आता, क्योंकि उसके पास अपने भाई को मारने के लिए कोई वजह, कोई मकसद नहीं है। वो क्यों मारेगा फारिस काजी को? हम्म। सर इस बात में हिलाते हाशिम मुड़ गया। मुड़ते साथ ही चेहरे से मुस्कुराहट गायब हुई और उसकी जगह सख्ती ने ले ली। खुद पे सौ दफ़ा लानत भेजकर वो बाहर निकला।
आखिर इतनी अहम बात वो कैसे मिस कर गया? फारिस और सादी बाहर खड़े थे। वो कोच का बटन बंद करता उन तक आया, हल्का सा मुस्कुराया। जीए को तुम्हारी बात पे यकीन है फारिस, अब तुम्हें इसको अपनी अली भाई से मिलवाना है, बस। ज़रा रुक कर सवाल किया, तुम कभी आगे नहीं बढ़ सकोगी अगर तुम फारिस से इंतकाम ना लो। वो इस सब का जिम्मेदार है और वो आज़ाद घूम रहा है। मैंने चार साल इंतज़ार किया कि शायद कोर्ट इसको सज़ा दे, मगर मगर वो कल भी सबकी नज़र में बेगुनाह था, आज भी वो बेगुनाह है। वो सामने देखते हुए तलखी से बोली, तो फिर अब क्या करोगी? खामोश होकर बैठ जाओगी? वो एहतियात से ज़ुमर के तासुरात देखती ज़रबे लगा रही थी। ओह, अब मैं अपना इंतकाम खुद लूँगी। वो सर्द और सपाट सी हनूज़ दुल्हा दुल्हन को देख रही थी। जवाहरात की आंखें चमकी, होंठ मुस्कुराहट में डलते गए। तुम कुछ प्लान कर चुकी हो? मैं तुम्हारी मदद कर सकती हूँ अगर तुम चाहो तो। आखिर फारिस ने बेवजह तुम पे इतना जुल्म, वजह थी उसके पास। जुमर ने रुख फेर कर जवाहरात को देखा। उसका रिश्ता मेरे पेरेंट्स ने ठुकराया था। वो यही समझा कि मैंने ठुकराया है, तो उसने मुझे ऐसा बना दिया कि मैं हमेशा के लिए ठुकरा दी जाऊं। जवाहरात ने नरमी से उसके कंधे पे हाथ रखा। I am sorry. मैंने उसकी तमाम केस फाइल्स प्रोसिक्यूटर बसीरत से मांग ली है। जवाहरात के हलक में कुछ अटका। बज़ाहिर मुस्कुराकर उसने हैरत से कहा, मगर तुम कानून से मायूस हो, फिर इस केस को रीओपन करने का क्या फ़ायदा? रीओपन नहीं करना, सिर्फ पढ़ना है और देखना है कि इसमें कोई चिंगारी बाकी है या नहीं। और मुझे उम्मीद है कि मेरे दिल की तरह ये केस भी मुर्दा हो चुका है। यूं मेरी हुज्जत तमाम हो जाएगी। ओह, तुम खुद को मुतमिन करना चाहती हो कि इंसाफ का रास्ता छोड़कर इंतकाम का रास्ता तुमने कानून से मुकम्मल मायूसी के बाद अपनाया। जवाहरात की अटकी सांस बहाल हुई, दिलचस्पी बढ़ गई। जुमर ने इस बात में सर हिलाया। इर्द गिर्द के लोगों से बेनियाज वो दोनों मध्यम आवाज़ में बातें कर रही थीं। तो इसके बाद तुम क्या करोगी? मिसिस कारदार, जब ये सब हुआ था तो मैंने और फारिस को अपना मुलजिम नामज़द किया था। तब किसी ने मेरी बात का यकीन नहीं किया। अगर कोर्ट उसको सज़ा दे देता तब भी सादी, अब्बा, हनैन सबको ये जुल्म लगता। कोई कभी नहीं मानेगा कि फारिस ने ये सब मेरे साथ किया। उसने मुझे इस जुर्म की सज़ा दी जो मैंने किया ही नहीं था। और अब तुम क्या करोगी? जुमर ने गाल पे आई घुंघरियाली लट उंगली पे लपेटी ज़रा मुस्कुरा कर जवाहरात को देखा और आहिस्ता से बोली, मैं इसको एक ऐसे जुर्म की सज़ा दूंगी जो उसने नहीं किया होगा, और मैं इसको इस सब में इस तरह फंसाऊंगी कि सादी, बड़े अब्बा सब उसे मुजरम मानेंगे। मगर सुमर, किसी को सेटअप करना एक मुश्किल काम है। तुम्हें इसके लिए फ़ारिस के पल पल की रिपोर्ट चाहिए होगी। उसके bank accounts, credit cards, contacts, computers, हर शय तक रसाई चाहिए होगी। और सबसे बढ़कर आखिर में तुम्हें खुद उससे निकलने का महफूज रास्ता चाहिए होगा, ताकि कोई तुम पर शक न कर सके। ये सब तुम कैसे करोगी? जवाहरात ज़रा उलझी थी। ज़ुमर की मुस्कुराहट में मज़ीद तलखी आ गई। है एक तरीका, मगर इस पे खुद को राज़ी करने के लिए मुझे कुछ वक्त चाहिए। जवाहरात ने कदरे चौंक कर उसे देखा। कैसा तरीका? वो जवाब में इतना आहिस्ता बोली कि जवाहरात को बामुश्किल सुनाई दी। In sickness and in health, till death do us apart. बीमारी में और सेहत में हम साथ रहेंगे, हत्ता कि मौत हमें जुदा कर दे। जवाहरात बिल्कुल सुन रह गई। उसने बेयकीनी से ज़ुमर को देखा। तुम ऐसा नहीं कर सकती। मैं सब कुछ कर सकती हूँ। उसे मुझसे शादी करना थी जो नहीं हुई, और उसने मेरे साथ जो किया वो पूरी दुनिया ने देखा। बस कुछ दिन लगेंगे, फिर मैं ख़ुद को राज़ी कर लूँगी इस शादी पे, और इसके बाद जो मैं इसके साथ करूँगी वो भी पूरी दुनिया देखेगी। तुम अपनी ज़िंदगी के साथ इतना बड़ा जुआ कैसे खेल सकती हो? मेरी ज़िंदगी थोड़ी सी रह गई है मिसिस कारदार। चार साल तक तो ये गुर्दे चल गए, मगर अब शायद ही मज़ीद चार साल चले। इस थोड़ी बहुत ज़िंदगी में मुझे बस एक काम करना है, सादी और अब्बा को दिखाना है कि मैं सच बोल रही थी, और फ़ारिस को उसके किए की सज़ा दिलवानी है, बस। जवाहरात ने चौंक कर उसे देखा। और और तुम ये सब अपने दिल का बोझ हल्का करने को मुझे नहीं बता रही। तुम्हें मेरी मदद चाहिए, है ना? ज़ुमर हल्का सा मुस्कुराई। मैं आपके साथ अपने दिल का बोझ क्यों हल्का करूँगी? ऑफ कोर्स, मुझे आपकी मदद चाहिए। इरादा बदला तो आप मेरे इंतकाम में मेरी मदद करेंगी। उसने सर्द स्पाट से अंदाज में उसे देखा तो जवाहरात फ़ौरन मुस्कुराई। आगे बढ़कर नरमी से उसका हाथ दबाया। श्योर, मैं अपनी बात पे कायम हूँ। ये सब कुदरती तरीके से होगा। वो बहुत जल्द तुम्हारे घर तुम्हारा रिश्ता लेने आएगा। बस तुम इस अमर को यकीनी बनाना कि तुम्हारे वालिद इनकार ना करें। Thanks. ज़ुमर का लहजा ठंडा था। जवाहरात खामोशी से सामने देखने लगी। वो जहन में एक नया लायहा अमल तरतीब दे रही थी। फंक्शन अब अपने इख्तिताम की जानिब रवां दवां था। सादी हनैन के साथ खामोशी से बैठा गाहे बगाहे दूर खड़ी हल्की आवाज़ में बातें करती ज़ुमर और जवाहरात पे नज़र डाल लेते। जवाहरात ने उसे खुद को देखता पाया तो नज़ाकत से मुस्कुराई।
सादी जबरन मुस्कुराया और रुख फेरा तो हनैन पे नज़र पड़ी। वो गर्दन ज़रा मोड़ कर दूर हाशिम को देख रही थी। आंखों में नापसंदीदगी उभरी। चेहरा हनैन के करीब किया। आइंदा इनसे ज़्यादा बात करने की ज़रूरत नहीं है, ना ही इनकी किसी बात का एतबार करना। हनैन ने चौंक कर उसे देखा। कदरे दिल गिरफ्ती से वो झूठ नहीं कह रहे थे। उनको वाकई अफसोस है। कदरे रुकी, उनको अलीशा के लिए वाकई अफसोस है। जाने भी दो हनैन। वो बेजार सा पीछे हुआ, फिर वहां से उठ आया। हॉल के कोने में खुलते दरवाजे पे वो रुका। वो मर्दों के लिए मुख्तस रेस्ट रूम्स थे। अंदर शीशे से ढकी दीवार और सामने लगे बेसन की कितार, उसके आगे बाथरूम्स थे। सादी एक बेसन के सामने आ खड़ा हुआ। नल खोला, चेहरे पे छींटे मारे, नल बंद किया। साथ रखे टिश्यू उठाए, हाथ साफ किए। चेहरा उठाया तो ठठक कर रुका। आईने में अपने अकब में हाशिम खड़ा नजर आ रहा था। दोनों हाथ पैंट की जेबों में डाले, फिटेड कोट का बटन बंद, नरमी से बगैर मुस्कुराहट उसे देखता। तुम मेरे ऑफिस नहीं आए। मेरी सेक्रेटरी ने दोबारा तुम्हें फ़ोन किया मगर तुमने नहीं उठाया। मैं मसरूफ़ था। वो सर झुकाए हाथ साफ करते हुए बोला। हाशिम सोचती हुई नज़रों से उसे देखता रहा। क्या इस हफ्ते आओगे? जी आऊँगा। मुझे और आपको बात करने की वाकई ज़रूरत है। टिश्यू टोकरी में फेंक कर सादी संजीदगी से कहते हुए मुड़ा। तुम्हारे पास कुछ है सादी जो मेरा है। तुम्हें चाहिए कि तुम मुझे वो पुरअमन तरीके से लौटा दो। नहीं तो क्या करेंगे आप? सादी कदम कदम चलता उसके सामने आया और उसकी आंखों में देखा। हाशिम एक टिक उसे देखता रहा। सात साल पहले जिस मासूम लड़के से वो मिला था, वो ये नहीं था। हाशिम के माथे पे बल आए। मैं कुछ भी नहीं करूँगा बच्चे, सिवाय एक नसीहत के। जिस शख्स के ख़ानदान के दो लोग कत्ल हो चुके हों, उसको एहतियात से काम लेना चाहिए कि कहीं अगला नंबर उसी का ना हो। सादी के चेहरे पे अजीब सा दुख उभरा। भौहें सुकेड़ कर उसने कदरे ताज्जुब से हाशिम को देखा। क्या आप मुझे जान से मारने की धमकी दे रहे हैं? क्या आप मेरी जान ले सकते हैं? हाशिम ने जेब से हाथ निकालकर आदतन सादी का शाना थपथपाने को आगे बढ़ाया, मगर जैसे ही उसका हाथ सादी के कंधे को छुआ, वो करंट खाकर एक कदम पीछे हुआ। दोनों हाथ उठा दिए और बहुत ज़ब्त से एक एक लफ्ज़ चबा कर बोला, अपने इन हाथों से मुझे मत छुइएगा। हाशिम का हाथ हवा में मुअल्लक रह गया। फिर उसने सख्त तासुरात के साथ सर को खम दिया, हाथ वापस नीचे कर लिया और हट कर खड़ा हो गया। पानी से गारा और दुनिया के पहले कातिल को सज़ा सुनाई थी खुद मुनसिफ़ आला ने। क्या वो मौत थी? नहीं, बल्कि वो ज़िंदगी थी। और कह दिया था खुदा ने कि ए काबील, तुम फिरोगे ज़मीन में मफरूर, बदनसीब, निशान ज़दा होकर, और तुम्हारी पेशानी के निशान से पहचान लेगा तुम्हें हर मिलने वाला। और ये भी फरमाया कि कोई कत्ल ना करे काबील को, क्योंकि जो कोई कत्ल करेगा काबिल को, मैं उसे खुद सजा दूँगा। सात गुना ज़्यादा। हनरी लॉन्ग फेलो की तहरीर टेबल टॉक से माखूज़। जवाहरात बिल्कुल सुन सी हुई। जुमर को देख रही थी। गो के वो यही चाहती थी कि जुमर फारिस से इंतकाम ले, मगर फिर भी इतनी तेज़ी से होता सब कुछ उसे मुस्तरब कर रहा था। उसने बज़ाहिर मुस्कुरा कर सामने देखा, जहाँ शादी का फ़ंक्शन और रोशनियाँ नज़र आ रही थीं, और हमाद और किरण भी। ऑफ कोर्स मैं तुम्हारी मदद करूँगी, लेकिन ये इंतकाम फारिस से है या ख़ुद अपने आप से? अगर पहला पूरा हो जाए तो दूसरा भी कबूल है मुझे। जुमर भी सपाट नज़रों से सामने देख रही थी। क्या तुम उसका मुकदमा री ओपन नहीं कर सकती? अगर अदालत उसको सजा दे तो ज़्यादा बेहतर। आप मेरी मदद करेंगी या मैं किसी और के पास जाऊँ? आपको याद होगा, आपने मेरे पास आकर मुझे पेशकश की थी कि अगर कभी मेरा कानून शहादत आर्टिकल फिफ्टीन के तहत हासिल नहीं है, वगैरह वगैरह। मुझे पता है, वो मुस्कुराया। फारिस ने वाकई अबरू उठाकर ताज्जुब से उसे देखा। सादी ने कंधे उचकाए। जुमर पुप्पो का भतीजा हूँ आखिर, इतना कानून तो मुझे भी आता है। फारस के तासरात कदरे पथरा गए। वो संजीदा सा वापस मुड़ गया। सादी की मुस्कुराहट मदम हुई। क्या हुआ? जो तुम्हारी पुप्पो ने मेरे साथ किया वो मैं नहीं भूला, इसलिए बेहतर है हम उस तरफ़ ना जाएँ। चाय पियोगे? सादी का दिल बुरी तरह दुखा, मगर उसने लब खोल कर बंद कर लिए। फिर सर हिलाया, जी पीऊँगा, और कुर्सी खींचने लगा। ऊपर किचन में सामान रखा है, बना लो, दो कप, मेरे में चीनी ना हो। वो जो बैठने लगा था रुका, नाराज़गी से उसे देखा और बहुत अच्छा कहकर सीढ़ियाँ की तरफ़ बढ़ गया। फारिस बदस्तूर गर्दन चुकाए कागजात खंगाल रहा था। एनेक्सी का किचन लाउंज से मुलहिका था, बिल्कुल ओपन। उसने सामान ढूंढा, चूल्हा जलाया, पानी में पत्ती घोया झोंकी। फिर खिड़की को देखा, इस पे कोई पर्दा वगैरह ना था। खिड़कियों के शीशे पे गिफ्ट पेपर लगा, भोंडी सी बचत की गई थी और ये तो सबको पता था कि जरताशा एक इंतहाई फोहड़ लड़की थी। सादी ने खिड़की खोली तो सामने कसर का अकबी हिस्सा नुमाया हुआ। हाशिम बॉल कुत्ते की तरफ़ उछालता, वो उसे मुँह में कैच करके सोनिया की तरफ़ भागता। सोनिया हंस हंस के दोहरी हो रही थी। सादी के चेहरे पे जख्मी तासुर आया। उसने खिड़की बंद कर दी। ज़ोर से ठक। एक हफ्ता हो गया था। हाशिम की फाइल्स वो लेकर भी बेबसी से बैठा था। उसे जल्द अज जल्द सबूत इकट्ठे करके हाशिम के पास जाना था, ताकि जुमर और फारस की आपस की गलतफहमी दूर हो जाए। जहन में आगे का लायहा अमल तरतीब देता वो चाय बनाकर नीचे लाया तो फारिस अपनी भरी दीवार को देख रहा था। निचला लब दांत से दबाए आँखें सुकेड़ कर कुछ सोचता।
ये आदमी, उसने इलियास फातमी की तस्वीर पे उंगली से दस्तक दी। ये वारिस का बॉस था और इसने वारिस से इस्तीफ़ा मांगा था। हर बंद गली का सिरा इस शख्स तक जाता है। ये यकीनन कुछ ना कुछ जानता है। उसने ताईदी नज़रों से सादी को देखा। उसने शाने उचकाए और कप फारिस की तरफ़ बढ़ा दिया। फारिस ने घूंट भरा, फिर बदमज़गी से उसे देखा। इसमें चीनी है। ओह, मैं भूल गया, सॉरी। सादी ने मासूमियत से माजरत की। कुर्सी पे बैठा और अपने कप से घूंट घूंट भरने लगा। फारिस ने उसे घूर कर सर झटका, फिर दोबारा दीवार को देखने लगा। वहाँ चिस्पा तस्वीरें ब्लैक एंड वाइट थी, फिर यकायक इनमें रंग भरने लगे। कोई कोसे कज़ा छाई और सर्द मौसम में बहार उतर आई। फारिस बिल्कुल खामोश था, इन तस्वीरों को देखता रहा, यहाँ तक कि वो चलने फिरने लगी। गोया चार साल पहले के मनाजर अभी उनके पास आस पास पेश आ रहे हों। शहर हवा में जलते रहना अंदेशों की चौखट पर, रात गए तक उलझे रहना बेमफहूम ख़यालों में। चार साल कबल, वारिस गाजी कत्ल के सात दिन बाद तेज़ी से बाहर निकल गया। हाशिम ने एक नज़र अपने खाली हाथ को देखा। वो सफ़ेद था, पतली उंगलियाँ बाकायदगी से मैनिक्योर्ड शुदा। उसने हल्का सा सर झटका। दिल में गहरा करब उतरा। क्या वो दोनों वाकई वापस नहीं जा सकते थे? अच्छे वक्तों में वापस। वो बाहर आया तो नशेरवा बेजार सा खड़ा दूर कुर्सी पे बैठी हनैन और सादी को घूर रहा था। जैसे बस ना चलता हो, दोनों बहन भाई को गोली मारते। क्या बकवास की थी मैंने? उसकी बहन का पीछा छोड़ दो। उसने आकर सख्ती से कहा तो शेरू ने गड़बड़ा कर भाई को देखा, फिर लापरवाही से शाने उचका दिए। मुझे क्या? हाँ हाँ। हाशिम ने घूर कर उसे देखा। तुम अभी तक इस शरीन टरोमा से नहीं निकले। शेरू, बहुत हो गया। उसकी वजह से मैं शरीन को कभी नहीं पा सकूँगा। पिछले एक हफ़्ते से यही सोच सोच कर मेरा दिमाग खोल रहा है और आप कहते हैं बहुत हो गया। ओ प्लीज़। हाशिम ने बेजार सा होकर सर झटका। हमारे पास इससे बड़े मसाइल हैं। और क्या मसला है? आपने कहा था वो आपके डॉक्यूमेंट्स नहीं खोल सकेगा। फिर नौशेरवा हैरान हुआ। मगर वो जानता है कि मेरे हाथ पे किस किस का खून है। कहते हुए अपने हाथों को देख रहा था। नौशेरवां के अब्रू ताज्जुब से तने। वो वारिस गाजी के फाइल्स वगैरह के पीछे था। वारिस को बाहर लाने की कोशिश कर रहा था, मगर उसे ये कैसे पता चल सकता है कि आप किसी कत्ल में मुलव्वस? उसे मालूम है शेरू, और फिलहाल यही सबसे बड़ा मसला है। मगर हाँ, तुम उसको नहीं छेड़ोगे, मैं सब संभाल लूँगा। तुम कुछ नहीं करोगे। बरहमी से उसको तंबिया की। नौशेरवा ने लापरवाही से शाने उचकाए। ओके। और फिर से उन्हीं नज़रों से दूर बैठे सादी को देखने लगा। वो लोग अब घर जाने की तैयारी कर रहे थे।
फ़ंक्शन ढलते चाँद की तरह दम तोड़ रहा था। आगे अंधेरी रात थी। कब से है एक हरफ पे नज़रें जमी हुई। वो पढ़ रहा हूँ जो नहीं लिखा किताब में। जुमर शादी की तकरीब से लौटी तो उसकी हदायत के मुताबिक सदाकत प्रोसिक्यूटर बसीरत से केस फाइल्स ले आया था। वो एक बड़ा सा बक्स था जो इसके कमरे के फर्श पे रखा था। वो अब्बा को सलाम और शब खैर एक ही सांस में कह आई। दरवाज़ा मुकफ़्फ़ल किया, पर्स परे फेंका, फिर अलमारी खोली। निचले खाने से एक छोटा डब्बा निकाला जिसमें से अखबार के तराशे इस सुबह निकल कर बाहर जा गिरे थे जब फारिस बरी हुआ था। वो सुबह जब सब कुछ बदल गया था। डब्बा उसने बड़े बॉक्स के करीब औंधा कर दिया। कागज़, तराशे, नोट्स का ढेर लग गया। फिर उसने बॉक्स को भी उल्टा दिया। झुक कर जूतों के स्ट्रैप खोलकर उन्हें परे उछाला। घुंघरियाले बालों का गोल मोल जूड़ा बनाकर वो नीचे बैठ गई। जल्दी जल्दी उन चीज़ों को उलट पुलट करती वो कुछ तलाश कर रही थी। अबरू भींचे हुए, लब सख्ती से पैविस्त, आंखों में गुस्सा। फिर ढेर तले से उसने एक तस्वीर निकाली, फिर दोबारा हाथ मारा। ये रही दूसरी तस्वीर। ज़ब्त बड़ी सांस ली। तस्वीर लेकर उठी, नंगे पाँव चलती दीवार तक गई जहां ऊंचा और चौड़ा सा ग्रीन बोर्ड आवीज़ा था। जुमर ने एक पिन उतारी और पहली तस्वीर वहां सामने लगाई, फिर दूसरी भी। कदरे पीछे हटकर तुंदी से उनको देखा। ज़रताशा गाजी और वारिस गाजी, ये उसका बोर्ड था और अभी उसे ये भरना था। वो वापस पलट आई। नीचे ढेर लगी चीज़ों को उठाकर स्टडी टेबल पर रखा। तरतीब से, सलीके से। अंदर उठता उबाल कुछ कम हुआ था। उसे मालूम था उसे क्या करना है, मगर पहले हुज्जत तमाम करनी थी। अपने ज़मीर को मुतमईन करना था कि हाँ, वाकई हर रास्ता बंद होने के बाद मैंने ये कदम उठाया। इंसाफ के दरवाजे बंद हुए तो मैं इंतकाम की तरफ आई। वो सपाट संजीदा चेहरे के साथ कुर्सी पर बैठ गई। कागजात का पलंदा सामने रखा, टेबल लैंप ऑन किया। पहले सफ़े की पेशानी पे दर्ज था, सरकार बनाम फारिस गाजी। जुमर की निगाहें लफ्ज़ लफ्ज़ अबूर करती गईं। खिड़की के बाहर रात गहरी थी और हर गुजरता पल उसको मज़ीद अंधेरा करता जा रहा था। यहाँ तक कि वो तारीकी की इंतहा को पहुँच चुकी थी। इतनी स्याह, इतनी स्याह कि जैसे सारी रोशनियाँ दम तोड़ गई हों और फिर पो फूट गई। सुबह की पहली किरण नमूदार हुई। रोशनी को जैसे कोई रोज़न मिल गया। वो फैलती गई, कतरा कतरा, किरण किरण, और फिर रोशनी भी खूब तेज़ होकर पुरानी होती गई। सफ़ेद टी शर्ट और नीली जीन्स में मलबूस सादी ने जब जुमर के कमरे का दरवाज़ा खटखटाया तो सूरज सवा नेज़े पे था। इतवार की सुस्त सुबह आज भी सुस्त थी। उसको पिछले इतवार की सुबह याद आई जब जुमर उसके रेस्टोरेंट आई थी और उससे गुर्दे के बारे में सवाल किया था। वो उदासी से मुस्कुराया, फिर सर झटका। दरवाज़ा दोबारा बजाया, कोई जवाब नहीं।
सादी ने आहिस्ता से दरवाज़ा धकेला तो वो खुलता चला गया। अंदर का मंजर वाज़ेह हुआ। फर्श पे बेशुमार कागज़ बिखरे हुए थे। तस्वीर, फ़ोटो फ़ोटो स्टेट वो आहिस्तगी से चलता अंदर आया। ताज्जुब से सर उठाकर दीवार को देखा। बोर्ड भरा हुआ था। ऊपर वारिस और जरताशा की तस्वीर और इनके आगे पीछे ऊपर नीचे बेशुमार तराशे, कागजात और स्टिकी नोट चस्पा थे। सरकार बनाम फारिस गाजी से मुतल्लिका शहादतें, सबूत, नातमाम जवाबात, नाकाफ़ी गवाहियाँ, सब वहाँ मुख्तसरन सजा था। सादी ने गर्दन मोड़कर स्टडी टेबल की तरफ़ देखा, वहाँ भी फाइल्स बिखरी थी और एक खुली फ़ाइल पे सर रखे वो सो रही थी। आँखें बंद नाक की लौंग चमकती हुई और ढीला जूड़ा खुलकर बिखर चुका था। वो हल्का सा मुस्कुराया, फिर करीब आया, मेज़ के किनारे हाथ रखकर झुका। फुप्पो सादी ने नरमी से उसके सर पे हाथ रखा। आपकी तबीयत ठीक है? मैं आपका सर दबा दूँ? हूँ? कहकर सर उठाने लगी तो वो सीधा हो गया। बंद आँखों से चेहरे से बाल हटाती सीधी हो बैठी, लटे कान के पीछे अड़सी। आँखों को पोरों से मसला, फिर चेहरा मोड़कर गुलाबी खवाबीदा आँखों से उसे देखा। हल्का सा मुस्कुराई। तुम कब आए? अभी। मुझे रात को लगा था आप ठीक नहीं हैं। आप कुछ परेशान लग रही थी। जहन के पर्दे पे जवाहरात से बात करती जुमर उभरी। फिर एक फिक्रमंद निगाह बिखरे कागजों पे डाली। आप क्या कर रही हैं जुमर? ओह, ये। उसने इधर उधर देखा। ये प्रोसिक्यूटर बसीरत ने भिजवाए हैं। वो कसलमंदी से उठी और चीज़ें सुस्त रवि से समेटने लगी। डेढ़ साल पहले मैं भी यही कर रहा था, मगर आपको यहाँ कुछ भी नहीं मिलेगा। तुम ठीक कह रहे हो। खिलाफ तवक्का जुमर ने संजीदगी से उसे देखकर कहा। सादी एकदम चुप सा होकर उसी को देखने लगा। वाकई ये केस मुर्दा है, कोई भी चीज़ ये साबित नहीं करती कि फारस गिल्टी है। वो अब फ़ाइल में सफ़े तरतीब से लगा रही थी, सिवाय आपकी गवाही के। मतलब वो एहतियात से एक एक लफ्ज़ कह रहा था। मतलब जो आपने कोर्ट में कहा, यानी कि फायरिंग से पहले फारस गाजी के नंबर से फारस गाजी की आवाज़ में आपको कॉल की गई थी। और तुमने? जुमा ने पुरसकून ठंडी निगाहों से उसका चेहरा देखा। अपने वकील के ज़रिए कोर्ट में ये साबित कर दिया कि वो कॉल जेली थी। कोई सॉफ्टवेयर यूज़ करके फारस से मुशाबा आवाज़ बनाई गई थी। जी, क्योंकि वो जेली थी और इसीलिए जज ने मामू को रिहा कर दिया। You know सादी, तुम ठीक कह रहे हो। जुमर ने समझने वाले अंदाज में इस बात में सर हिलाया।
हो सकता है मुझे वाकई सेटअप किया गया हो, वो सब झूठ हो। मेरी गलत गवाही की वजह से फारिस नाम लेना भी अजियतनाक था। मैं चार साल जेल में काटे। ये केस मुकम्मल तौर पर पढ़ने के बाद गैर जानिबदारी से मुझे वाकई ये लग रहा है कि मैं ही गलत हूँ। मुझे नहीं पता, मगर मेरा नहीं ख्याल कि अब मेरे पास कोई वजह बाकी रह गई है तुम्हारे मामू को मुर्द इल्ज़ाम ठहराने की। इसलिए गो कि मेरा दिल पूरी तरह साफ नहीं हुआ, मगर मैं अपने इल्ज़ामात से पीछे हटती हूँ। संजीदगी से कहती हुई वो अब फटाफट कमरे की चीज़ें अपनी जगह पर वापस ला रही थी। अगर मैं गलत हूँ और तुम सब ठीक हो, और शायद ऐसा ही हो, तो मैं हार मानती हूँ। मैं ये नहीं चाहता कि आप हार माने। उसको दुख हुआ था। गुड, फिर तुम मुझे एक बात बताओ, फारिस ने जो मुझे कॉल की थी, जो तुम्हारे बकौल चेली आवाज़ थी, व्हाटएवर, उसकी रिकॉर्डिंग तुम्हें कहाँ से मिली? रिकॉर्डिंग? सादी के हलक में कुछ फंसा। डेढ़ साल पहले तुम्हारे वकील ने वो रिकॉर्डिंग अदालत में पेश की थी और तुम्हारे एक्सपर्ट गवाह ने यह साबित किया था कि इस आवाज़ का वॉइस प्रिंट फारिस की आवाज़ के वॉइस प्रिंट से मुख्तलिफ है और इस रिकॉर्डिंग का सोर्स तुम लोगों ने कभी ज़ाहिर नहीं किया था। क्या तुम मुझे बताओगे वो तुम्हें कहाँ से मिली? उसकी संजीदा बुरी आंखें सादी पे जमी थी। सादी ने उसको देखते हुए लब खोले, फिर बंद किए, ज़रा सा सोचा, फिर ठहर ठहर कर बोला, मैं जवाब देने से इनकार करता हूँ, इस बुनियाद पे कि मेरा जवाब मुझे मुर्तकिब जुर्म ज़ाहिर कर सकता है। कानूनी शहादत आर्टिकल 15 के तहत तुम्हें ये इस्तिस्ना हासिल नहीं है, क्योंकि ऐसे जवाब पे तुम्हारे ख़िलाफ़ कार्रवाई की जा सकती है। चूँकि हम कोर्ट में नहीं हैं, इसलिए मैं जवाब ना देने का हक रखता हूँ। ओके। ज़ुमर गहरी सांस लेकर मुस्कुराई, सर को खम दिया और बाहर आकर सदाकत को चाय के लिए आवाज़ दी। सादी उलझा हुआ खड़ा रहा, फिर पलट कर उसे देखा। क्या आप फारिस काजी को बेगुनाह कह रही हैं? मैं ये कह रही हूँ कि मैं दोबारा इस पर इल्ज़ाम नहीं लगाऊंगी। वो मुतमिन सी कहती राहदारी में चलती गई। सादी ने नज़रें मोड़कर बोर्ड को देखा जो मुख्तलिफ कागजात से भरा था। ज़ुमर ने केस पढ़ा, शहादतें, सबूत, वो सब देखा जिससे वो हमेशा मुंह फेर कर चली जाती थी, और उसे यकीन आ गया कि फारिस बेगुनाह है। सीधी सी बात थी, उसे तो खुश होना चाहिए था, मगर पज़ल का कौन सा टुकड़ा गायब था? सादा सी बात में छुपी कौन सी पेचीदगी उसे उलझा रही थी? सादी ने कई साल इस लम्हे का इंतज़ार किया था जब वो फुफ्फो तस्लीम कर लें कि फारिस बेगुनाह था। वो लम्हा आया और गुजर गया, मगर वो मुतमिन क्यों नहीं था? क्या इसलिए कि वो कई साल पहले वाला मासूम सादी नहीं था और आज के सादी का दिमाग उसे बता रहा था कि जुमर इतनी आसानी से मुड़ने वाली टहनी नहीं थी। फिर वो खुद से उलझता बाहर आ गया। अभी उसे एक जगह और भी जाना था।
हर एक कदम अजल था, हर एक गाम ज़िंदगी। हम घूम फिर के कूचा कातिल से आए हैं। कारदार कसर पर वो इतवार मामूल की चुस्ती और गहमा गहमी के साथ तलू हुई थी। सादी ने नीची चार दीवारी पे हॉर्न दिया, उसे देखकर गार्ड्स ने दरवाज़ा खोला। कार महसूस चेक पॉइंट से गुजर कर आगे आई। ढलान अबूर की और वो रहा सामने ऊँचा महल और उसके अकब में छोटी सी अनेक्सी। वो कार इस रविश पे आगे ले गया जो ऊँचे नीचे सब्जे के दरमियान से गुजरकर अनेक्सी तक जाती थी। दफतन उसने रफ्तार आहिस्ता कर दी। हाशिम की अकबी बालकोनी का मंजर सामने आया। वो नीचे सब्जे पे खड़ा था। ट्राउज़र और आधी आस्तीन की टी शर्ट में हँसते हुए झुककर अपने पालतू लेब्राडोर कुत्ते के बालों को सहला रहा था। साथ बेइख्तियार हंसती पुरजोश सी सोनिया खड़ी थी। वो दोनों मध्यम आवाज़ में बातें करते हँसते जा रहे थे। गाड़ी की आवाज़ पे हाशिम ने सर उठाया। एक नज़र ड्राइविंग सीट पे बैठे सादी को देखा, दूसरी कार के रुख पे डाली। मतलब वो अनेक्सी जा रहा था। फिर कार का, फिर मुस्कुराकर सीधा हुआ, हल्का सा हाथ हिलाया। सादी ने जवाब में बिना मुस्कुराए दायां हाथ उठाया। पेशानी के करीब ले जाकर सर को खम दिया, खामोश सलाम। अदब पहला करीना है दुश्मनी के करीनों में। और कार आगे ले गया। हाशिम सर्द सी मुस्कुराहट से उसे दूर जाते देखता रहा, फिर सर झटक कर सोनिया की तरफ़ मुतवज्जो हो गया, जो उसे कुछ कह रही थी। सादी ने कार अनेक्सी के करीब खड़ी की, पीछे देखे बगैर बरामदे में आया, बेल दबाई, बिजली नहीं थी, तभी घंटी नहीं बजी। उसने दरवाज़ा खटखटाया, जवाब नदारत। उसने इंतज़ार नहीं किया, चाबी उसके पास थी, फारस ने जेल के ज़माने से उसे दे रखी थी। अंदर आया तो घर खामोश खड़ा था। वो कदरे हैरान सा एक कमरे से दूसरे तक गया। बाहर फारस की कार तो खड़ी थी, फिर इधर हूँ नीचे। फारिस की आवाज़ आई तो वो चौंका, फिर गहरी सांस लेकर बेसमेंट को जाती सीढ़ियों तक आया। नीचे पूरे घर के रकबे जितना बड़ा सा कमरा था, जिसमें बड़े बड़े सतून थे। इर्द गिर्द काठ कबाड़, पुराना फर्नीचर, गाड़ी का सामान वगैरह रखा था। एक दीवार पे खाली रैक्स थे। यहाँ किसी ज़माने में फारस की पिस्तौलों और बंदूकों की कलेक्शन होती थी। जब पुलिस ने इसे गिरफ़्तार किया तो सब ले गई, कुछ भी वापस नहीं किया। सादी जीने उतरता तहखाने के फर्श तक आया। अंदर सफ़ेद बल्ब जल रहे थे, फिर भी रोशनी कम लगती थी। फारस दीवार से लगी मेज़ के आगे खड़ा था। सादी की तरफ़ पूछती थी, सर झुकाकर मुँह में कुछ चबाता कुछ कागजात उलट पुलट कर रहा था, मगर सादी ने उसे नहीं देखा। वो मेज़ के पीछे मौजूद दीवार को देखता कदम कदम आगे आया।
वहाँ कोई बोझ वगैरह नहीं था। दीवार पे ही तस्वीर, कागजात, किंग्स वगैरह चिस्पा थे। ऊपर नीचे दाएँ बाएँ ये जुमर की दीवार से ज़्यादा भरी हुई थी। सादी के अब्रू फिक्रमंदी से इकट्ठे हुए ज़रा खफकी से रुख फेर कर उसे देखा। तो आप दो हफ़्ते से ये कर रहे थे? कोई एतराज़? वो प्याले में रखी सौंफ के दाने उठाकर मुँह में रखता मुड़े बिना बोला। अभी तक सादी को नहीं देखा था। मगर आप कर क्या रहे हैं? वो इसके सामने यहाँ खड़ा हुआ। आँखें सुकेड़ कर उसका दाहिना रुख देखा। छोटे कटे बाल और संजीदगी से सुकड़ी सुनहरी जर्द आँखें जो अब दीवार पे जमी थी। जो सारी ज़िंदगी किया है, तफ्शीश। वो सुरख मारकर लेकर दीवार तक गया। एक कटिंग चिस्पा की और मारकर से ऊपर सवालिया निशान बनाया। फिर वापस मुड़कर सादी को संजीदगी से देखने लगा। तुम कैसे आए? मगर वो अब गर्दन मोड़कर मेज़ के किनारे पे रखे बैग को देख रहा था, जिसमें उसकी ताज़ा ताज़ा मंगवाई गई गन्स थीं और गोलियाँ। और ये सब कुछ देखते हुए सादी को गुस्सा आने लगा। वो इसकी बेगुनाही के सबूत देता थक गया और इधर आकर कोई ये सब देख ले तो। क्या ये आपके नाम पे लाइसेंस शुदा है? नापसंदीदगी से गन्स को देखकर उसने मशकूक नज़रों से फारिस का चेहरा देखा। नहीं। अगर गिरफ़्तार करना है तो कर लो। तलही से कहता हुआ वह मेज तक वापस आया और कागजात उठाकर दूसरी तरफ़ रखने लगा। सादी ने बेबसी से उसे देखा। डेढ़ साल पहले मैं यही कर रहा था, मगर ये तफ्तीश आपको कहीं नहीं लेकर जाएगी। इसके आगे बंद गली है। तो फिर तुम मुझे सिखा दो कि तफ्तीश कैसे करते हैं। मैं सारी क्लासेस अटेंड करूँगा। नाक से मक्खी उड़ाता वो असर लिए बिना बोला। सादी उफ करके रह गया, फिर घूम कर उसके सामने आया। अगर आपको पता चल भी गया कि ये सब किसने किया है तो आपने ये असला इसलिए ले लिया है ना ताकि इसको आप जाकर गोली मार दें। तुम खून के बदले खून पे यकीन नहीं रखते? बिल्कुल रखता हूँ, मगर इंतकाम लेने के भी तरीके होते हैं। आप इसको मार देंगे, कल को उसके ख़ानदान वाले किसी और को मार देंगे और ये साइकिल ऑफ रिवेंज यानी इंतकाम का चक्कर कभी ख़त्म नहीं होगा। उसने फ़िक्रमंदी से समझाते हुए आहिस्ता से फारिस की कोहनी थामी। मामू, हम उनको सज़ा ज़रूर दिलवाएँगे, मगर कानूनी तरीके से, इस तरह नहीं। फारिस तीखी आँखें करके उसे देखता रहा। और इस उनमें कौन कौन शामिल है, वजाहत करोगे? सादी ने कोहनी छोड़ी, पीछे हुआ, थूक निकला, ज़रा से शाने उचकाए। मुझे कैसे पता हो सकता है? यही तो पूछ रहा हूँ, जो तुम्हें पता है वो किससे पता है? सादी ने ठहर ठहर कर नज़र मिलाए बना दीवार को देखते हुए जवाबन कहा। मैं जवाब देने से इनकार करता हूँ, इस बुनियाद पे कि मेरा जवाब मुझे मुर्तकब जुर्म साबित कर सकता है। ओ कम ऑन, तुम्हें ये इस्तिस्ना।
कसरे कारदार के लिविंग रूम की ऊँची खिड़कियों से धूप छन कर आ रही थी। औरंगज़ेब कारदार बिगड़े तासुर और खफा आँखों के साथ फ़ोन पे बात करके हटे और मोबाइल फेंकने के अंदाज में सोफे पे उछाला। टाई की नोच ढीली की जब्त करते हुए सोफे के आगे दो तीन चक्करों में टहले। दफतन हील की टिक टिक आती सुनाई दी। औरंगज़ेब ने पलटकर खुशमगी निगाहों से देखा। राहदारी से जवाहरात चलती आ रही थी। बंद गले का सफ़ेद लंबा गाउन पहने दुबली पतली स्मार्ट जवान और खूबसूरत सी। यकीनन अभी कहीं से लौटी थी। कोहनी पे अटका परस मुस्कुराते हुए मेज़ पे रखा और करीब आई। Good evening. गाउन के गले पे लगे बटन को दो उंगलियों से छेड़ती वो मीठी मुस्कुराहट के साथ औरंगज़ेब को देख रही थी। ये फारिस के भाई के कत्ल का क्या चक्कर है? पुलिस मेरे घर क्यों आ रही है? वो सख्त नज़रों से उसे देखकर पूछने लगे। तुम्हारा मतलब है तुम्हारे भांजे के सौतेले भाई का क्या चक्कर है? और ये कि पुलिस तुम्हारे घर की एनेक्सी में क्यों आ रही है? सॉरी, वो तो तुम कई साल पहले अपने भांजे को दे चुके हो। जवाहरात। वो बज़ाहिर तैश से गुराए, मगर इस जारहियत में मुदाफ़ाना सी झलक थी। बेफिक्र रहो, कोई मसला नहीं है। कुछ लोग उसके भाई की खुदकुशी को कत्ल करार दे रहे हैं और इसका इल्ज़ाम फारिस पे लगा रहे हैं। ठीक है कि फारिस कत्ल के वक्त पार्टी में नहीं था। वो नरमी से कहती आगे आई। कॉर्नर में नसब एक्वेरियम तक आकर रुकी। गर्दन झुकाकर उसमें झांका और ठीक है, वारिस का मोबाइल फारिस की कार से मिला है। दो उंगलियों से एक्वेरियम का शीशा बजाया, मछलियों में हलचल सी मची, जवाहरात मुस्कुराई। और हाँ, वो रस्सी जिससे वारिस के हाथ पैर बांधे गए वो भी उसके पास से मिली है। और वो था भी फारिस का सौतेला भाई, मगर सीधी हुई। स्टैंड में रखे जार से खुराक की मुट्ठी भरी और पानी के ऊपर खोल दी। सारे दाने पानी में गिर गए, मगर इस सबसे क्या फ़र्क पड़ता है? तुम्हारे भांजे को गन्स जमा करने का शौक है, इस्तेमाल करने का थोड़ी है। यकीनन ये एक खुदकुशी होगी, ना कि कत्ल। वो दाना डालकर हाथ टिश्यू से साफ करती चमकती आँखों से मुस्कुराती उनके सामने आई। है ना? और गुस्से से खोलते औरंगज़ेब उससे पहले कि मज़ीद कुछ कहते, वो उनको वहीं छोड़कर आगे बढ़ गई। तेज़ तेज़ चलती वो राहदारी में आगे आई तो मुस्कुराहट इज़्तिराब में तब्दील हो गई। कंट्रोल रूम के दरवाजे को खोला तो अंदर मौजूद खावर और हाशिम दोनों चौंके। वो दरवाज़ा बंद करके हाशिम के सामने आ खड़ी हुई और सुलगती नज़रों से उसे घूरा।
तुम्हारे बाप की कैंपेन डिस्टर्ब हो रही है इस सबसे, और वो खुश नहीं है। देख चुका हूँ। हाशिम ने बेजारी से दीवार पर नस्ब स्क्रीन्स में से एक की जानिब इशारा किया, जहाँ लाउंज के सीसीटीवी कैमरा की फोटो चल रही थी, बिना आवाज़ के वीडियो। बाकी स्क्रीन्स पर दूसरे मनाजर थे। लाउंज के अलावा गेट, लॉन, बैरूनी बरामद, बैरूनी बरामदा जिसे चंद मकामात पे ही ये कैमरे नस्ब थे। मैं नहीं चाहती कि वो फारिस के साथ खड़ा हो जाए, इसलिए जो करना है जल्दी करो। हाशिम संभाल लेगा, आप क्यों फिक्र करती हैं? वो मुस्तरिब सा ये कहकर आगे आया और खावर की कुर्सी के साथ झुककर लैपटॉप को देखने लगा, जिस पे खावर ठक ठक काम किए जा रहा था। आज तुम सादी और फारिस के साथ प्रोसिक्यूटर के पास गए थे, क्या कहा उसने? उसे फारिस की बेगुनाही का यकीन है, क्योंकि फारिस के पास कत्ल की वजह नहीं है। तो तुम्हें हाशिम उसे कत्ल करवाने से पहले वजह ढूंढकर फारिस पे ये सब प्लांट करना चाहिए था। जवाहरात कुर्राई थी। वो तैश से उसकी तरफ मुड़ा। मैं कारपोरेट लॉयर हूँ, किराए का कातिल नहीं, और मैंने कुछ भी प्लानिंग से नहीं किया था। आपको मालूम है ये एक गलती थी और मुझे इसको फिक्स करना है। रुक कर उसने गुस्से से माँ को देखते हुए एक दो सांसें ली। और ये सब इतने आराम से फिक्स नहीं होगा। सिर्फ फारिस नहीं, खावर भी कत्ल के वक्त पार्टी में नहीं था। उसी पल दरवाज़ा रस्मी सी दस्तक के साथ खुला। हाशिम और जवाहरात करंट खाकर उस तरफ घूमे। खावर भी बेइख्तियार कुर्सी से उठ खड़ा हुआ। ओह, I am sorry, मैं अंकल ने बुलाया था तो। वो सरताशा थी, चौखट पे रुक के वापस जाने लगी थी। आप लोग बिजी हैं, इट्स ओके, मैं बाद में आ जाऊंगी। कदरे तज़ब्ज़ुब से माजरत करते हुए एक कदम पीछे हटाया। बारी बारी सबके चेहरे देखे जो सफ़ेद पड़ गए थे। नहीं, हम बस बात कर रहे थे। हाशिम ने थूक निकला था। चेहरे पे ज़बरदस्ती मुस्कुराहट लाता आगे आया, मगर उड़ी रंगत और आंखों में आती परेशानी दबा नहीं पा रहा था। सॉरी, मैं ऐसे ही आ गई। वो ज़रा शर्मिंदा, ज़रा सोचती, उलझती निगाहों से उनको देख रही थी। वो आपस में इतने उलझे हुए थे कि उसे आते स्क्रीन की फुटेज में नहीं देखा। ओफ, कोई बात नहीं, हम एक ही ख़ानदान हैं। जवाहरात फीका सा मुस्कुराई। अपनी जगह से वो एक इंच भी नहीं हिल पा रही थी। कहीं उसने कुछ सुन तो नहीं लिया। अंकल फारिस के बारे में पूछ रहे थे, वारिस भाई के कत्ल की पेशरफ्त वगैरह। मैं यही आपसे पूछने आई थी, मुझे तो कोई कुछ बताता ही नहीं है। कहते कहते उसने तिरछी नज़र खावर पे डाली, जो बिल्कुल दम साधे खड़ा था। साउंड प्रूफ दरवाजे को खोलते वक्त आखिरी फिक्रा कान में पड़ा था।
सिर्फ़ फारिस नहीं, खावर भी उस वक्त पार्टी में नहीं था। आ, हाँ। हाशिम खंकार कर गला साफ़ करता बाहर आया। जरताशा भी चौखट से हटकर राहदारी में आ खड़ी हुई। हाशिम ने बात शुरू करने से कबल ज़रा एहतियात से उसे देखा। वो चौबीस पच्चीस बरस की खुश शक्ल सियाह आँखों और स्टेप में कटे बालों वाली लड़की थी। उस वक्त अबरू ज़रा उलझन से स्कोर कर उसे देख रही थी। हम सबको पता है कि फारिस बेगुनाह है। उसकी गाड़ी से कुछ मिलने से कुछ साबित नहीं होता जरताशा। वो काफ़ी संभल कर उसकी आँखों में देखकर कह रहा था। रही बात प्रोसिक्यूटर की तो वो खाम खा फारिस पे शक कर रही है और इसको बार बार सवाल जवाब के लिए अपने पास बुला रही है। प्रोसिक्यूटर जुमर you know सादी की पुप्पो अभी दोपहर को भी फारिस वहीं था। जरताशा की उलझन मध्यम हुई, उसकी जगह नागवारी सी उभरी। वो फारिस पे शक कर रही हैं। उसने फारिस को कहा है कि वो इसे अपनी एलिबाई से मिलवाए। इसको फारिस की बेगुनाही का सबूत चाहिए। अब मालूम नहीं कितने दिन वो बेचारा उसके ऑफ़िस के चक्कर लगाता रहेगा, मगर जुमर को कौन समझाए। तो जब तक इसको यकीन नहीं आएगा वो फारिस को अपने पास बुलवाती रहेगी। वो तेज़ी से उसे देखती बोली, ओ कम ऑन। हाशिम ने बेपरवाही से सर झटका। रोज़ के चंद घंटे इसके साथ गुजार लेने से उनके दरमियान कोई पुरानी बात फिर से नहीं शुरू हो जाएगी। भरोसा करो अपने शौहर पे। और हाशिम हाशिम के लिए अल्फाज ताश के पत्ते थे। आगे पीछे उलट पलट करके उनको तरतीब दिया, मर्ज़ी के सामने लाया, मर्ज़ी के छुपा गया और मर्ज़ी का मतलब निकाल लिया। जरताशा लब भींचे जब्त से वापस मुड़ गई। वो फ़ौरन उसके पीछे आया। सुनो, तुम्हें भी फारिस पे शक है? बेशक वो पार्टी में उस वक्त नहीं था, मगर वो दोनों साथ साथ राहदारी में चल रहे थे जब हाशिम ने पत्ते फिर से सजाए, मगर वो तेज़ी से उसकी तरफ़ घूमी। सिर्फ़ फारिस क्यों? खावर भी तो पार्टी में नहीं था, फिर पुलिस सिर्फ़ फारिस के पीछे क्यों आ रही है? उसने जो सुना था उगल दिया, मगर हाशिम तैयार था और बज़ाहिर हैरत से सर इस बात में हिलाया। वाकई अजीब बात है, मैं भी अभी मम्मी से यही कह रहा था कि खावर भी उस वक्त नहीं था और भी कुछ लोग नहीं थे, मगर और कौन? उसने उसी तेज़ी से बात काटी। यही हमारे कुछ दोस्त, मगर मेरी पार्टी कोई ऐसा पैमाना तो नहीं है कि जो इसमें नहीं होगा वही कातिल है, लिहाजा इसी पे शक किया जाए। You know what, ये फारिस पे शक, प्रोसिक्यूटर की उससे तफ्तीश, ये सब जानबूझ के किया जा रहा है। मुझे नहीं पता। वो उलझती हुई बाहर निकल गई। हाशिम खड़ा उसे जाता देखता रहा। वो वापस आया तो दम साधे खड़ी जवाहरात तब तक नहीं बोली जब तक उसने दरवाज़ा बंद करके लॉक ना कर दिया। फिर गहरी सांस लेकर उन दोनों की तरफ़ घूमा।
उसने कोई नुकसान पहुंचाने वाली बात नहीं सुनी। मेरे आसाब जवाब दे रहे हैं हाशिम। जवाहरात चीख पड़ी। इस सबको ख़त्म करो, फारिस पे सब इल्ज़ाम साबित करवाओ, उसे जेल भिजवाओ ताकि मैं सुकून की नींद सो सकूं। जानता हूँ। वो संजीदगी से कहता खाविर के लैपटॉप तक आया और सवालिया नज़रों से उसे देखा। कहाँ तक पहुँचा काम? हो गया है सर। वो ताबेदारी सी स्क्रीन पर उसे कुछ दिखाने लगा। जवाहरात सामने खड़ी थी, फिक्रमंद उलझी हुई सी उनको देखने लगी। तुम लोग क्या प्लान कर रहे हो? बाहर लॉन में जरताशा सीने पे बाजू लपेटे सर झुकाए किसी अजीब कश्मकश में चलती जा रही थी। दफतन आवाज़ों पे वो रुकी, गर्दन घुमाकर देखा। लॉन के किनारे मसनूई आबशार थी। वो उस वक्त बंद थी और उसके स्टेप पे शहरीन बैठी थी। टाइट्स के साथ सुरख काफ्तान नुमा शर्ट पहने वो चिंगम चबाती सर झुकाए मोबाइल पे बटन दबा रही थी। जरताशा ने लम्हे भर को सोचा कि उसकी शर्ट, गर्दन की माला, कलाई का कड़ा, ओह ये लॉन्ग शूज़ ये किस किस ब्रांड के होंगे। मगर फिर उसने सर झटका और उस तरफ आई। शहरीन? शहरीन ने चौंक कर सर उठाया, फिर आंखें सकोड़ कर उसे देखते चेहरे पे सामने को आई, सुनहरी बाल पीछे हटाए। हेलो सरताशा। वो क्रोफर से मुस्कुराई। क्या तुम मुझे सोनी की बर्थडे पार्टी की वीडियो दे सकती हो? मुझे अपनी कज़न्स को तुम्हारी साड़ी दिखानी है। एक्स्ट्रा कॉपी होगी ना तुम्हारे पास? श्योर। खावर ने बहुत सी सीडीज़ मुझे दी थी। आ, मैं मेरी एनजीओ के हाथ भिजवाती हूँ। तफाखराना शाने उचकाए। जरताशा नरमी से थैंक्स कहकर आगे बढ़ गई। चलने को ही है एक समूह अभी, रक्स फरमा है रूह बर्बादी। तुम एक तीर से कितने शिकार करना चाह रहे हो हाशिम? अगर कुछ गलत हो गया तो? फिर से सुन ले प्लान, कुछ गलत नहीं होगा। हम जुमर पे फायरिंग करेंगे, गन फारिस की इस्तेमाल होगी। होटल के जिस कमरे से गोली चलेगी वो भी उसी के नाम पे होगा। गन पे फारिस के फिंगरप्रिंट्स भी मिलेंगे। और अगर वो मर गई तो? जवाहरात को होल उठ रहे थे। उसको नहीं मारना हमने मम्मी। वो बज़ाहिर फारिस से तफ्तीश कर रही है, उस पर शक कर रही है। ऐसे में जुमर को ये हमला एक मुजरिम को खुद को छुपाने का हरबा लगेगा। वो यही समझेगी कि गिरफ्तारी के खौफ से फारिस ने ये सब किया है। और अगर उसने इसे फारिस के खिलाफ साजिश समझा तो? हम्म। हाशिम पहली दफ़ा खुलकर मुस्कुराया और खाविर को देखा। वो भी मुस्कुराया। जवाहरात ने बारी बारी दोनों को देखा। क्या मैं कुछ मिस कर रही हूँ?
जुमर कभी भी नहीं समझेगी कि ये फ़ारिस के ख़िलाफ़ साजिश है। वो फ़ारिस को ही कसूरवार समझेगी, क्योंकि ये बात उसे फ़ारिस खुद कहेगा। ओके, और फ़ारिस उसे ये बात क्यों कहेगा? जवाहरात अब ज़रा उकताने लगी थी। वो इस तरह मम्मी के हम फ़ारिस की तरफ से जुमर को यही बात कहलवाएंगे। हरगिज़ नहीं हाशिम, जवाहरात ने कौफत से सर झटका। जुमर को आज भी फ़ारिस की बेगुनाही का यकीन है, कल भी होगा। हम इसको फ़ारिस की तरफ से कॉल करेंगे। कहते हुए हाशिम ने खावर की तरफ इशारा किया। खावर ने लैपटॉप स्क्रीन जवाहरात के सामने की। वो मुश्तबा नज़रों से उसे देखती करीब आई। क्या तुम दोनों वजाहत करना पसंद करोगे? खावर ने सर को इस बात में हिलाया और स्क्रीन को देखते हुए मुअद्दब अंदाज में समझाने लगा। मैंने इस सॉफ्टवेयर में फ़ारिस की तमाम रिकॉर्डिंग्स डाल दी हैं जो मेरे पास है। हम पिछले एक हफ्ते से इसका फ़ोन टैप कर रहे थे। अब देखिए। वो चंद बटन दबाकर मज़ीद सफ़े खोलने लगा। जवाहरात बादस्तूर मशकूक सी उसे देखने लगी। मैं जो भी टाइप करूँगा वो फ़ारिस की आवाज़ में उभर कर सामने आएगा। हम फ़ारिस के फ़ोन से प्रोसिक्यूटर को कॉल करेंगे और हमारा कहा हुआ स्क्रिप्ट उसकी आवाज़ में पढ़ा जाएगा। वो यही समझेगी कि ये फ़ारिस है और इस पे हमला करने से पहले उसके सामने एतराफ़ जुर्म करके अपने ज़मीर की आखिरी चुभन निकाल रहा है और उसको ख़त्म करके आखिरी सबूत भी मिटाना चाहता है। लेकिन चूंकि वो ज़िंदा बच जाएगी इसलिए वो इसी काल को फ़ारिस के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करेगी। ऑफ कोर्स ज़ुमर के पास ये रिकॉर्डिंग नहीं होगी, लेकिन उसको फ़ारिस के ये अल्फाज सारी ज़िंदगी याद रहेंगे। इस बुनियाद पे वो इसे जेल भी भिजवाएगी और वो इसके ख़िलाफ़ सबसे बड़ी गवाह होगी। हमें कुछ भी नहीं करना पड़ेगा। वो दोनों एक दूसरे के सबसे बड़े दुश्मन बन जाएंगे। जवाहरात कदरे अचंभे से दोनों के चेहरे देखने लगी। लब दांत से काटते हुए वो काफ़ी मुतफ़क्किर नज़र आ रही थी। हाशिम, अगर कुछ गलत हो गया, अगर ज़ुमर हमारी चाल में ना आई, अगर उसने इस सब को एक सोचा समझा प्लान समझा तो? तो फिर हमारी किस्मत का फ़ैसला उसी के हाथ में होगा। मगर मैं अपने ख़ानदान के लिए अच्छी उम्मीद रखना चाहता हूँ। वो शाने उचका कर सपाट नज़र सा आने लगा। जवाहरात ने बादिक्कत मुस्कुराकर सर हिलाया, मगर वो अभी भी खुश नहीं थी। आंखों में शदीद इज़्तिराब था। फिर यकायक किसी ख़याल के तहत उसने चौंक कर हाशिम को देखा। लेकिन एक बात मेरी समझ में नहीं आई। अगर फ़ारिस ने वाकई वारिस का कत्ल किया है और वो ज़ुमर के सामने अपनी कॉल में एतराफ़ जुर्म कर भी लेगा, तो भी वजह कत्ल क्या होगी? कम अज़ कम इस सारे प्लान में मुझे वजह कत्ल नज़र नहीं आ रही। हाशिम के तासरात कदरे सख्त हो गए। उसकी आंखें सुकड़ गई और उनमें एक अजीब सा जज्बा हलकोरे लेने लगा।
उसने गर्दन मोड़कर दरवाजे की तरफ देखा, जहां से अभी अभी ज़रताशा वापस गई थी और फिर दोबारा माँ की तरफ रुख फेरा। जब वो बोला तो उसकी आवाज़ में ज़ख्मी पन सा था। वजह कत्ल सामने है और मैं इसको इस सब में फिट कर लूँगा। भरोसा रखिए, हाशिम हर चीज़ संभाल सकता है। जवाहरात बस इसको देख कर रह गई। उसने सोचा कि वो हाशिम से पूछे कि वो वजह कत्ल क्या बना रहा है, लेकिन फिर उससे पूछा नहीं किया। दिल पर पड़े बोझ बढ़ते जा रहे थे। वो बेदिली से उठकर वहां से आ गई। बाहर आई तो औरंगज़ेब लाउंज में बैठे थे। उनके सामने जवाहरात ने चेहरे पे मसनूई मुस्कुराहट वैसे ही सजा ली और बड़ी तमकनत से आकर बड़े सोफे पर बैठ गई। टांग पे टांग रखे बाजू सोफे के हत्थे पर जमाया और मुस्कुरा कर उन्हें देखने लगी। उनके तने तासुरात मजीद तन गए। कदरे मदाफाना सी जारहियत से वो उसको देख कर बोले, हाशिम से कहो जल्द अज जल्द ये मामला ख़त्म करे। मैं इस वक्त इस तरह का कोई स्कैंडल अफोर्ड नहीं कर सकता। जवाहरात ने मुस्कुराकर इस बात में सर को खम दिया। कम अज़ कम इस मामले में वो दोनों मुत्तफ़िक़ थे। रस्ते तैयारे दिल के भी कितने अजीब थे। सब राहरो थे, कोई यहाँ रहनुमा ना था। इनेक्सी के बाहर शाम गहरी हो रही थी। बालाई मंजिल के मास्टर बेडरूम में बेड के किनारे बैठी ज़रताशा के चेहरे पे सोचों का जाल था। वो हथेली पे थोड़ी गिराए, उंगली पे सामने की लट लपेटती दूर किसी गैर मरई नुक्ते को देख रही थी। बाथरूम से पानी गिरने की आवाज़ आ रही थी। कभी कभार वो गर्दन मोड़कर उस तरफ देखती और फिर दोबारा से खला में देखने लगती। उसका जहन मुनकसिम था। हाशिम से की गई बातें, ज़ुमर का जिक्र, फ़ारिस की गैर मौजूदगी, सब कुछ उसे बहुत उलझा रहा था। अगर खावर का पार्टी में मौजूद ना होना इतना अहम नहीं था तो फिर हाशिम ने बतौर ख़ास इस बात का जिक्र क्यों किया? फिर उसको आते देखकर उनके चेहरे इतने फ़क क्यों हो गए थे? ज़रताशा के पास बहुत से सवाल थे, जवाब एक का भी नहीं था। दफ़तन फ़ोन की घंटी बजी। वो बेजारी से उठी और घूम कर साइड टेबल तक आई। फ़ारिस का मोबाइल बज रहा था। ऊपर लिखा आ रहा था, मैडम ज़ुमर। ज़रताशा के लब भींच गए। आंखों में अजीब सी नागवारी उभरी। चंद लम्हे वो फ़ोन को देखती रही, फिर झपट कर उठाया, ज़ोर से बटन प्रेस करके कान से लगाया। जी फरमाइए। मैं डिस्ट्रिक्ट प्रोसिक्यूटर ज़ुमर यूसुफ बात कर रही हूँ। ज़ुमर कहते हुए ज़रा झिझकी। मुझे फ़ारस से बात करनी है। मैं फ़ारस की बीवी बोल रही हूँ। आपको फ़ारस से क्या बात करनी है? ज़रताशा का लहजा खुश्क और सर्द था। ज़ुमर लम्हे भर के लिए चुप हो गई।
फ़िलहाल तो ठीक हूँ, लेकिन जिस तरह आप मेरे शौहर के साथ बिहेव कर रही हैं, मुझे नहीं लगता कि अगली दफ़ा हम इतनी ही खुशगवारी से बात कर सकेंगे। लाइन पे चंद लम्हे की खामोशी छाई रही, फिर जुमर की आवाज़ उभरी तो उसमें गहरा ताज्जुब था। सॉरी, मैं आपकी बात समझी नहीं। हालाँकि आपको समझना चाहिए था कि मेरा शौहर बेगुनाह है, फिर भी जिस तरह आप मेरे शौहर को बार बार मुजरम साबित करने पर तुली हैं, इस सबसे मुझे यही लगता है कि आप उससे कोई पुराना बदला उतार रही हैं। आखिर मेरे शौहर ने आपका क्या बिगाड़ा है? वो बमुश्किल गुस्सा जब्त करके कहे जा रही थी। इतने दिनों का अंदर उबलता लावा किसी न किसी तरह फटना ही था। दूसरी जानिब जुमर अचंभी और हैरत से फ़ोन को देखकर रह गई। फिर उसके तासुरात भी सख्त हो गए, आवाज़ सपाट हो गई। मैं बिल्कुल भी नहीं समझ पा रही कि आप किस तरफ़ इशारा कर रही हैं। मैं सिर्फ़ और सिर्फ़ फ़ारिस और सादी की मदद करना चाह रही थी। बहरहाल, जब फ़ारिस मुझसे बात करने के लिए फ़ारिग हो जाएँ तो उन्हें बता दीजिएगा कि उन्होंने कल मुझे अपनी अली बाई से मिलवाना है। और हाँ, उनसे कहिएगा कि अगली कॉल वो ही मुझे करेंगे, क्योंकि मेरे पास फ़िलहाल करने को और बहुत से काम पड़े हैं। खट से फ़ोन बंद हो गया। जरताशा तैश से फ़ोन को देखकर रह गई। फिर ज़ोर से वापस फेंका। बाथरूम का दरवाज़ा खुला तो वो चौंक कर मुड़ी। फ़ारिस बाहर निकल रहा था। तौलिए से गीले बाल रगड़ता उसकी आँखों और चेहरे पर शदीद इज़्तिराब सा था। यकीनन उसने ये गुफ्तगू नहीं सुनी थी। वो करीब आया तो जरताशा ने बमुश्किल चेहरे के तासुरात नॉर्मल किए। हल्का सा मुस्कुराई। मैडम प्रोसिक्यूटर का फ़ोन आया था। वो चाहती है कि आप उन्हें कॉल बैक कर लें। फ़ारिस ने ज़रा चौंक कर उसे देखा। आँखें सुकेड़ कर उसके तासुरात पर गौर किया। और क्या कह रही थी? कुछ ख़ास नहीं। वो घूम कर बेड की दूसरी तरफ़ चली गई और ब्रश उठाकर बालों में ऊपर से नीचे फेरने लगी। अलबत्ता चेहरे पे हल्की सी घबराहट थी। दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। फ़ारिस जैसा आदमी को धोखा देना कम अज़ कम जरताशा के लिए इतना आसान नहीं था। वो रुख फेर कर बैठी आईने में उसको देखती रही। फ़ारिस अब फ़ोन मिलाकर उसे कान से लगा रहा था। फिर पलट कर वो कमरे से मलहिका बालकोनी में जा खड़ा हुआ। जरताशा की समातें वहीं लगी थी। बालों में हेयर ब्रश फेरता हाथ रुक गया। जी अस्सलाम वालेकुम मैडम, कैसी हैं आप? आपका फ़ोन आया था। उसे फ़ारस की आवाज़ सुनाई दे रही थी। वो हेयर ब्रश रख के दबे कदमों उठी और चौखट में जा खड़ी हुई। फ़ारस की उसकी तरफ़ पुश्त थी। सामने लॉन नज़र आता था और उसके पार हाशिम के कमरे की बालकोनी। हाशिम का कमरा हमेशा ही ऊंचाई पे होता था और उनका कमरा नशेब में। ये फ़र्क जरताशा को आज पहले से ज़्यादा महसूस हुआ था। जी श्योर मैम, मैं कल आपको इससे मिलवा दूँगा। टाइम और जगह मैं आपको टेक्स्ट कर दूँ देता हूँ।
ओके। फारिस शायद कुछ और भी कहना चाहता था, मगर दूसरी जानिब से गालिबन खुश्क लहजे में की गई बात काट दी गई थी। तभी वो खामोश हो गया और फिर फ़ोन बंद कर दिया। जब वो पलटा तो जरताशा को वहीं खड़े पाया। क्या कह रही थी? उसने बज़ाहिर अनजान सी बनकर पूछा। दिल अलबत्ता ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। फारिस फ़ोन बंद करता आगे आया, ज़रा से कंधे उचकाए, खुद भी कुछ उलझा हुआ सा था। कल मुझे उन्हें अपनी अली बाई से मिलवाना है, उसका बता रहा था। फिर खामोश हो गया, जैसे उसे भी जुमर के खुश्क जवाब पे पहले से ज़्यादा हैरत हुई थी, या फिर शायद उसे बुरा लगा था। क्या वाकई जुमर उसको मुजरिम समझ रही थी? क्या आपको ये लगता है कि डीए आपको मुजरिम समझती है? जरताशा ज़रा की ज़रा एहतियात से उसका चेहरा देखती करीब आई। वो जो बेड के किनारे बैठ गया था, चौंक कर सर उठाकर उसे देखा। चेहरे के तासुरात ज़रा नरम पड़े। आखिर वो इसकी बीवी थी, उसकी सोच पड़ सकती थी। उसने मबहम सा इस बात में सर हिलाया। शायद। जरताशा को ज़रा तकवीत मिली। गर्दन उठाकर पहले से ज़्यादा एतमाद से वो करीब आई। उसके कंधे पे नरमी से हाथ रखा। जुमर जो भी कहे, मैं जानती हूँ आपने कुछ नहीं किया, और मैं ये भी जानती हूँ कि आप मुजरिम नहीं हैं। यकीनन कोई इसमें आपको फंसा रहा है। फ़ारस के तासरात की नरमी बढ़ती गई। उसने हल्का सा मुस्कुरा कर सर को खम दिया। ऐसी मुस्कुराहट जिसमें सोगवारियत भी थी और ज़ख्मीपन भी। थैंक यू जरताशा, तुम्हारी सपोर्ट मेरे लिए बहुत मायने रखती है। वो भी जवाबन मुस्कुरा दी। अलबत्ता वो पहले से ज़्यादा मुस्तरिब थी। उसको क्या चीज़ तंग कर रही थी? हाशिम का एक बेमानी बेसबब सा जुमला। क्या बस यही जरताशा को तंग कर रहा था? उसने सर झटकना चाहा, मगर सोचों को झटकाना इतना आसान नहीं था। ड्रेसिंग टेबल की दराज में मैरी एनजीओ के हाथ भिजवाई गई वीडियो सीडी रखी थी। चूँकि शहरीन ने भिजवाई थी, इसलिए खावर को पता नहीं चल सका और ना ही हाशिम को। उसने सोचा कि वो कल इसे देखेगी। हाँ कल। लम्हों से अब मामला क्या हुआ, दिल पे अब कुछ गुजर रहा भी नहीं। जिस वक्त जुमर ने फारिस का फ़ोन बंद किया, वो घर में दाखिल हो रही थी। उसके चेहरे पे अजीब सी बेजारी और कदरे नागवारी थी। मोबाइल परस में रखते हुए वो मुंह में कुछ बुड़बुड़ाई, जैसे वो इस सारे खड़ाक से तंग आ रही थी। मगर सादी, सिर्फ सादी के लिए उसे ये सब कुछ अरसा मज़ीद बर्दाश्त करना था। पता नहीं शादी के बाद क्या होगा। उफ। मेन डोर खोलकर वह राहदारी में आई। फिर ड्राइंग रूम के करीब से गुजरती वो ठहरी। जालीदार पर्दे के पार मेहमानों की बातें और चेहरे दिखाई दे रहे थे। ज़रा ओट में होकर उसने देखा, यहाँ से सिर्फ सामने सोफे पे बैठा हम्माद दिखाई दे रहा था। खुश शक्ल सा नौजवान जिसकी आंखों पे ग्लासेस थे, मगर इस वक्त वो कदरे गैर मुतमिन सी सूरत हाल में बैठा हुआ था। बाकी उसकी वालदा का चेहरा तो यहाँ से दिखाई नहीं दे रहा था, मगर उनकी आवाज़ वो बहरहाल सुन सकती थी। वो बड़े अब्बा से कह रही थी, हमें बखूबी एहसास है कि आपके ख़ानदान की बहुत करीबी वफ़ात हुई है।
लेकिन आप भी ख्याल कीजिएगा कि हमारे कार्ड्स बढ़ चुके हैं, हमारे सारे मेहमान आ चुके हैं। कितने ही लोगों ने बाहर से आना था, वो छुट्टी लेकर आए हैं, वो इससे ज़्यादा ठहर भी नहीं सकते। ऐसे में हम भी मजबूर हैं। मैं बिल्कुल समझ सकता हूँ आपकी सारी बात। मैं आपको शादी आगे करने का भी नहीं कह रहा। शादी उसी दिन होगी जो कार्ड पे लिखा है।